राजधानी जयपुर की हवामहल सीट से नवनिर्वाचित विधायक बाल मुकुंदाचार्य इन दिनों सियासत में चर्चा में हैं। नॉनवेज की दुकानों को बंद करवाने के मामले को लेकर उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ था। हालांकि बाद में आचार्य ने अपनी टिप्पणी पर माफी मांग ली, लेकिन एक बार फिर से उनके लिए मुसीबतें खड़ी हो गई हैं। जयपुर के करधानी थाने में भाजपा विधायक के खिलाफ कोर्ट के आदेश पर मुकदमा दर्ज हुआ है। इसमें विधायक पर गाली गलौच और मारपीट सहित कई आरोपों के तहत यह मामला दर्ज हुआ है। आपको बता दें कि हवामहल सीट के विधायक बाल मुकुंदाचार्य चुनाव जीतने के बाद योगी स्टाइल में क्षेत्र में निकले। उन्होंने नॉनवेज की दुकानों को बंद करवाने के लिए जमकर बवाल किया, लेकिन अब करधनी पुलिस थाने में पीड़ित सूरजमल रैगर ने कोर्ट के इस्तगासे के जरिए मामला दर्ज करवाया, जिसमें विधायक पर गाली गलौच, मारपीट सहित आरोप लगाए गए। ये मामला भाजपा विधायक और पुरुषोत्तम शर्मा के खिलाफ दर्ज हुआ। करधनी पुलिस थाने में पीड़ित सूरजमल रेगर ने रिपोर्ट दर्ज करवाई। इसमें विधायक के खिलाफ उनकी जमीन पर अवैध कब्जा करने की कोशिश का आरोप भी लगाया। पीड़ित ने बताया कि उसने पुलिस थाने में शिकायत की है, इसके बावजूद इसकी कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसके चलते उसने कोर्ट की शरण ली। कोर्ट के आदेश के बाद पुलिस ने चार दिसंबर को यह मामला दर्ज किया।